आज रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जा रहा है और आज ही ज्योतिषाचार्य गुंजन वार्ष्णेय जी के लेख से राखी को लेकर के एक दिलचस्प और बहुत ही रोचक जानकारी पढ़ने को मिला। मैं उनकी लेख आपके साथ साझा कर रहा हूँ। गुंजन वार्ष्णेय जी लिखती हैं कि एक किंवदंती है कि सर्वप्रथम सुपर्णखा ने अपने भाई रावण को भद्रा काल में राखी बांधी थी, जिसके कारण रावण का पतन हुआ। इसलिए राखी बांधने से पहले भद्रा का विचार अवश्य करें। शास्त्रों के अनुसार भद्रा काल में राखी बांधना निषेध माना गया है। पंजाब, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, जम्मू कश्मीर आदि प्रदेशों में प्राचीन काल से ही उदय पानी पूर्णिमा के दिन प्रातःकाल को ही रक्षाबंधन पर्व मनाने का प्रचलन है। भद्रा के साय के कारण पंचांगकारों में भले ही मतभेद हो, परंतु भद्रा पुच्छ, भद्रा समाप्ति काल अथवा पूर्णिमा का संचरण तीन मुहूर्त से कम होने पर शास्त्र सम्मत विधान अनुसार पहली राखी भगवान को अर्पण कर रक्षाबंधन पर्व मनानी चाहिए। वैदिक राखी रक्षा सूत्र का रक्षाबंधन में सर्वाधिक महत्व है। कच्चे सूत से लेकर रंगीन कलावा, रेशमी धागे और सोने चांदी तक की राखी हो सकती है, परंतु वैदिक राखी का अपना ही महत्व है। वैदिक परंपरा में पांच वस्तुओं ध्रुवा यानी घास, अक्षत, केसर, चंदन और सरसों के दाने को रेशम के कपड़े में बांधकर कलावे में पिरोकर वैदिक राखी तैयार की जाती है। वैदिक रक्षा सूत्र में पांच वस्तुएं महत्वपूर्ण है। ध्रुवा गणेश जी को प्रिय है। रक्षा सूत्र में ध्रुवा का प्रयोग इसलिए किया जाता है ताकि भाई के जीवन में आने वाले सभी विघ्न बाधाओं को विघ्नहर्ता गणेश जी हर लें। अक्षत का प्रयोग अक्षय सुख समृद्धि के लिए और केसर अटूट प्रेम के लिए प्रयोग किया जाता है। चंदन की सुगंध भाई को सभी प्रकार के मानसिक तनाव से मुक्त रखती है और जीवन में शीतलता लाती है। सरसों के दाने का प्रयोग दुर्गुणों का नाश कर संकटों को समाप्त करने के लिए किया जाता है। शुभता के लिए वैदिक राखी बनाकर सर्वप्रथम अपने इष्ट देव को बांधने की परंपरा आज भी विद्यमान है। आस्था का धागा लाल, पीले, हरे तीन रंगों से सूत के कच्चे धागे से मौली बनती है, लेकिन कभी-कभी यह पांच धागों की भी बनती है, जिसमें नीला और सफ़ेद भी शामिल होता है। तीन का अर्थ त्रिदेव और पांच का अर्थ पंचदेव से है।
मौली को बांधने के तीन कारण हैं। पहला आध्यात्मिक, दूसरा चिकित्सीय और तीसरा मनोवैज्ञानिक। इसे कलाई में बांधने पर कलावा अथवा उपमणिबंध कहते हैं। हाथ के मूल में तीन रेखाएं होती हैं जिन्हें मणिबंध कहते हैं। भाग्य और जीवन रेखा का उद्गम स्थल भी मणिबंध ही है। इन तीनों रेखाओं में दैहिक, वैदिक और भौतिक जैसे त्रिविध तापों को देने और मुक्त करने की शक्ति रहती है। इन मणिबंधों के नाम शिव, विष्णु और ब्रह्मा है। इसी तरह शक्ति, लक्ष्मी और सरस्वती का भी यहाँ साक्षात वास रहता है। जब हम कलावा का मंत्र पढ़कर रक्षा के लिए कलाई पर बांधते हैं तो यह तीन धागों का सूत्र त्रिदेवों और त्रिशक्तियों को समर्पित हो जाता है, जिससे इसे पहनने वाले प्राणी की सब तरह से रक्षा होती है। मौली को हाथ पर इसलिए बांधा जाता है ताकि मन में सात्विक विचारों की वृद्धि हो। इस धागे को कलाई पर बांधने से शरीर में वात, पित्त और कफ के दोष में सामंजस्य बैठता है। माना जाता है कि कलावा बांधने से रक्तचाप, हृदय रोग, मधुमेह और लकवा जैसे गंभीर रोगों से काफ़ी हद तक बचाव होता है। शरीर के संरचना का प्रमुख नियंत्रण हाथ की कलाई में होता है, इसलिए इसे बांधने से व्यक्ति स्वस्थ रहता है। नमस्कार।